आइए बात करते हैं अगले कॉलर से स्वागत है आपका राज कुमारी जी स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार कहां से बात कर रही है हम मैंचर से ठीक है आपका सवाल क्या है सवाल है हम ने आपके यहां से न गौंच किया और ये तुनका सिर्का मुझवाया हां हकीम साब से बात कर भी पूचुन अता केके बता आज़ाए जी जी मैं तो सुन रहा हूं मैं नजर आहा रहा हूं आपको नहीं राज کुमारी जी जी हांगा जी पुर्टनो जी भाजित हो यह तो जी राज कुमारी जी बताईए हमने अमने मेरे को न शार बजन में बजन में दर्दे होती थी मैंने तो गोंच जी रम गाया आपके वहां से और ज़ैतून का सिर्का ठीके जैतून का सिर्का क्यों मंगाया आपने जैतून का सिर्का ती चमच छोटे चाय के चमच पानी में मिलाकर रात के समय जब सोने का टाइम हो उस वक्त पी लिया करें एक बार गरम पानी हो तो बहुत अच्छा यह आपके बलेट पेशर को हमेशा कंट्रोल कर सकता है एक ही बार ले जरुबत पड़े तो दो वार भी ले सकते हैं यह जो गौन सिया है यह बहुत कड़वा है इसका पाउडर बना ले और एक चुटकी में जितना आए या एक चुटकी या दो चुटकी ज्यादा परिशा होता है ना बड़ा वाला चोले बटूरे खाते ना तो उसकी बराबर गोली बना ले आदा आदा गिराम खाना है सुबह शाम नाच्टे और खाने के पश्चात और पानी से बगए चर्बी के दूस से आप इसे ले सकते हैं यह खत्म होने से पहले आपके रोख को खत्म करने की ताकत रखता है